हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.2 का Question number 1. तो Question number 1 क्या कहता है? Draw number line and locate the points on them. हमें एक नंबर लाइन ड्रॉ करना है और उस पर ये वाले पॉइंट्स जो हैं उसको लोकेट करना है। अब यहाँ पे ए वाला पार्ट देखो, ए वाला पार्ट हमें किस तरह से दे रखा है, 1/2, 1/4, 3/4, 4/4। अब यहाँ पे अगर हम इन तीन fractions को देखें तो यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है हमारा, 4 है, लेकिन इस पहले वाले में डिनोमिनेटर क्या है, 2 है। फ्रैक्शन को अगर हम नंबर लाइन पे शो करना है तो सबसे पहले हम डिनोमिनेटर को सेम करते हैं। तो यहाँ पे 1/2 को हम क्या करेंगे, यहाँ पे 2 में हम 4 लाएंगे। तो 4 किस तरह से लाएंगे, 1/2 में अगर हमें 4 लाना है तो नीचे हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ऊपर भी हमें 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 2/4 और बाकी को ऐसे ही लिख देंगे 1/4, 3/4, 4/4। तो अब जब डिनोमिनेटर सेम हो जाएं तो हम क्या करेंगे, नंबर लाइन एक बना लेंगे इस तरह से, और नंबर लाइन पे 0 हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे इस तरह से, 0 मान लेते हैं यहाँ पे। और इसमें जो गैप होगा वो कितने का रखेंगे हम, जो डिनोमिनेटर होगा, यानी 0 से 1 नंबर के बीच में जो गैप होंगे वो 4 होंगे। यानी यहाँ पर ये 1 है, 2 है, 3 है, 4, तो यहाँ पे हम 1 लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, नॉमिनेटर देखेंगे। नॉमिनेटर में यहाँ पे 1 है, फिर 2 है, फिर 3 है, फिर 4 है, तो हम यहाँ पे 1 से स्टार्ट करेंगे। ये हो जाएगा 1/4, ये हो जाएगा हमारा 2/4, ये हो जाएगा 3/4 और ये जो है वो 4/4 होगा। 4/4 को अगर हम कैंसिल आउट करेंगे तो वो 1 आ जाएगा। तो इस तरह से हम नंबर लाइन पे ये लोकेट कर देंगे। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट हमारा क्या दे रखा है, बी वाला, 1/8, 2/8, 3/8, 7/8। अब यहाँ पे डिनोमिनेटर में 8 दे रखा है, इसका मतलब जो 0 और 1 है उसके बीच में कितने गैप होंगे, 8 होंगे। तो यहाँ पे बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नंबर लाइन बना लेते हैं इस तरह से, यहाँ पे 0 लिख लेते हैं, यहाँ पे इस तरह से। अब यहाँ पे डिनोमिनेटर तो हमारे सारे सेम है, तो हमें सेम करने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे जैसे 2 था तो हमें 4 करना पड़ा, यहाँ पे सारे 8 हैं, तो अब हमें 8 गैप बनाना है। तो ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहाँ पे ये 8 गैप्स हो गए। यहाँ पे हम लिखेंगे 1। अब हम नॉमिनेटर देखेंगे तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, 1 से। तो यहाँ पे पहले 1/8 है तो ये हो जाएगा 1/8, ये हमारा क्या होगा 2/8, ये हो जाएगा हमारा 3/8। उसके बाद में हमें यहाँ पे क्या दे रखा है 7/8, तो यहाँ पे हम नहीं लिखेंगे, ये 4/8 हो जाएगा, ये 5/8, ये 6/8, ये होगा 7/8। तो यहाँ पे लिखेंगे 7/8। ये हमने fractions को लोकेट कर दिया नंबर लाइन पे। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पार्ट हमारा क्या दे रखा है, सी वाला। यहाँ पे क्या दे रखा है, 2/5, 3/5, 8/5, 4/5। अब यहाँ पे जो डिनोमिनेटर दे रखा है वो 5 दे रखा है, यानी कि 0 और 1 के बीच में कितने गैप रखेंगे हम, 5। तो यहाँ पे सी वाली हम एक नंबर लाइन बना लेते हैं इस तरह से। हम यहाँ पे जो है 0 लिख लेंगे। अब चूंकि कितने गैप करना है हमें, 5, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे ये 1 आएगा। फिर 5 गैप करेंगे, 1 2 3 4 5, यहाँ पे 2 आएगा। अब यहाँ पे ये वाला क्या होता है हमारा, 1 से स्टार्ट करते हैं, ये हो गया 1/5। अब चूंकि यहाँ पे हमें 1/5 को लोकेट नहीं करना है तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, 2/5। ये 1/5 हो जाएगा, ये 2/5, उसके बाद क्या होगा 3/5, उसके बाद होगा 4/5, उसके बाद 6/5 नहीं दे रखा है, 7/5 भी नहीं दे रखा है, 8/5 दे रखा है। ये हमारा 4/5 हो गया, ये हमारा 5/5 होगा, ये हमारा 6/5 होगा, ये हमारा 7/5 होगा, ये होगा हमारा 8/5। तो इनको हमने इस तरह से लोकेट कर लिया। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।